जय हिंद दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। आज मैं आपसे बात करने जा रहा हूँ CISF steno और हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल 2022। जिन भी कैंडिडेट ने ये फॉर्म भरा था, आपका कल से 30 जनवरी से आपका DVPST का प्रोसेस स्टार्ट कर दिया गया है। तो जितने भी CISF के आपके यूनिट हैं, हर जगह ये आपका स्टार्ट किया गया है। कुछ कुछ मेन सेंटर इसके लिए चूज़ किया गया है जहाँ पे ये प्रोसेस पूरा करवाया जाएगा। तो उसी के रिगार्डिंग आज मैं वीडियो आपको बना रहा हूँ। जानता हूँ वीडियो थोड़ा लेट आया, उसके लिए आप सभी से क्षमा मांगता हूँ क्योंकि कुछ ड्यूटी प्रोसेस के चलते वीडियो लेट हो गया है। आज मैं आपको मेन मेन डॉक्यूमेंट्स बताऊंगा, क्या क्या आपको डॉक्यूमेंट्स लेके जाने हैं और क्या क्या चीज़ें आपकी वहाँ पे की जाएंगी। तो सारा प्रोसेस मैं आपको एक एक करके बताऊंगा। सबसे पहले समझिए आप, आपको सबसे पहला चीज़ क्या करना है वहाँ पे। आप डॉक्यूमेंट की मैं बात करता हूँ, मैं एक एक चीज़ करके आपको यहाँ बताते जाऊँगा और आप ध्यान से सुनते जाइएगा। अगर हम डॉक्यूमेंट्स की बात करें तो आपके पास अपना टेंथ का सर्टिफिकेट या मार्कशीट, अगर आपके पास दोनों है तो दोनों लेके जाएंगे, अगर एक है तो एक लेके जाइएगा, और उसके दो दो जेरोक्स, एक्स्ट्रा जेरोक्स, ओरिजिनल के साथ जेरोक्स भी आपको लेकर जाना है। टेंथ की मार्कशीट और दो जेरोक्स, ट्वेल्थ की मार्कशीट और पासिंग सर्टिफिकेट ओरिजिनल और उसका दो दो जेरोक्स आप लेकर जाएंगे। ये हो गया आपका एजुकेशन सर्टिफिकेट्स। उसके बाद अगर आप किसी कास्ट से बिलोंग करते हैं, जनरल हैं, तो आपको कास्ट सर्टिफिकेट ले जाने की कोई ज़रूरत नहीं है, जनरल का कास्ट सर्टिफिकेट बनता भी नहीं है। अगर आप ओबीसी से हैं तो ये ध्यान रखिएगा तीन साल से पुराना नहीं होना चाहिए और सेंट्रल लेवल तक का होना चाहिए, ये चीज़ का ज़रूर ध्यान दीजिएगा। अगर एस सी एस टी हैं तो आपका भी ये चीज़ ध्यान रखिएगा। कास्ट सर्टिफिकेट हो गया। कास्ट सर्टिफिकेट के बाद बहुत बच्चे पूछ रहे थे कि डोमिसाइल लेकर जाना है कि नहीं। मैं आपको एक चीज़ क्लियर कर देता हूँ, डोमिसाइल आपको लेकर जाना है। डोमिसाइल होना चाहिए आपका, क्योंकि उसी से आपका एड्रेस ही क्या करेंगे, वेरीफाई करेंगे। और दूसरी चीज़, डोमिसाइल आपका एसडीओ लेवल या फिर सेंट्रल लेवल पे होना चाहिए, उसका भी दो जेरोक्स और एक ओरिजिनल कॉपी लेकर जाइएगा। टेंथ की सर्टिफिकेट, ट्वेल्थ की सर्टिफिकेट, मार्कशीट, आपका कास्ट सर्टिफिकेट, डोमिसाइल सर्टिफिकेट, ठीक है। अगर आपके पास डोमिसाइल सर्टिफिकेट नहीं है तो आप वोटर आईडी कार्ड या फिर आप ड्राइविंग लाइसेंस, जहाँ जिससे आप अपने एड्रेस का प्रमाण वहाँ पे दे सकें, ये सारी चीज़ें आप वहाँ पे ध्यान रखिएगा, ये सारी चीज़ें आप अपनी कर लीजिएगा। डॉक्यूमेंट्स का मैंने सारा प्रोसेस बता दिया। अब मैं बात करता हूँ आपका फ़ोटो का, कि आपको फ़ोटोज़ में क्या-क्या चीज़ें रखनी है। जो फ़ोटो आपने अपलोड किया था, अगर वो तीन महीना से ज़्यादा पुराना नहीं है तो आप वो फ़ोटो लेके जा सकते हैं। कुछ बच्चों को ये पूछ रहे थे कि क्या फ़ोटो पे डेट, डेट ऑफ फोटोग्राफ होना चाहिए कि नहीं। अगर डेट ऑफ फोटोग्राफ आपके फ़ोटो पे लिखा हुआ है तो आप ज़रूर लेके जाएं, वो बेस्ट रहेगा। फ़ोटो ज़्यादा पुराना नहीं होना चाहिए और डेट ऑफ फोटोग्राफ भी आपका रिसेंट का होना चाहिए, एक से डेढ़ महीना या दो महीना पुराना होना चाहिए, उससे ज़्यादा पुराना लेके मत जाइएगा। अगर डेट ऑफ फ़ोटो आप नहीं लेके जाते हैं तो भी आपको ऐसा नहीं है कि आपके साथ प्रॉब्लम होगी, लेकिन आप एक काम कीजिएगा, आप वहाँ पे रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि अगर जो भी वहाँ पे अथॉरिटी होगी, जो भी एससी या एएसआई होंगे वहाँ पे, उनसे रिक्वेस्ट कीजिएगा, वो आपकी प्रोसेस कर देंगे। ठीक है, फ़ोटो रिगार्डिंग मैंने बता दिया आपको करना क्या है। रिपोर्टिंग टाइम आपकी साढ़े छः बजे रखी गई है, साढ़े छः ए एम पे रिपोर्टिंग टाइम रखी गई है। सात बजे से आपका प्रोसेस स्टार्ट कर दिया जाएगा। आप जब वहाँ पे जाएंगे, आप पाँच बजे, साढ़े पाँच, छः बजे जा सकते हैं। ज़्यादा जल्दी जाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वहाँ पे प्रोसेस आपका धीरे धीरे स्टार्ट होगा। ऐसा नहीं है कि आप पहले चले गए तो आपका हो जाएगा पहले और बाद में होगा, ये सब चीज़ें वहाँ पे नहीं होंगी। वहाँ पे आपको टेबल नंबर डिसाइड कर दिया जाएगा। गेट पे आप जाएंगे, आपको गेट पे क्या है, बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट लगी होगी। उस डॉक्यूमेंट में आप अपना चेक कर लीजिएगा कि आपके पास वो सारे डॉक्यूमेंट्स हैं या नहीं है, क्योंकि अंदर जाएंगे तो फिर आपको दिक्कत होगा, फिर आगे पीछे आपको भागना पड़ेगा। आप डॉक्यूमेंट चेक कर लीजिएगा गेट पे। टेबल नंबर आपको वहाँ दिया रहेगा कि इस टेबल नंबर पे ये लोग जाएंगे, रोल नंबर दिया रहेगा इस टेबल नंबर पे। जैसे ही आप अंदर जाएंगे, आपका सबसे पहले क्या किया जाएगा, आपको लाइन से बैठाया जाएगा एक ग्राउंड में और आपको एक फॉर्म दिया जाएगा। फॉर्म पे आपको अपना नाम, पता, father name, mother name, tenth का मार्क्स, ट्वेल्थ का मार्क्स, ये सारी डिटेल भरने होंगे। ध्यान से डिटेल भरिएगा, डिटेल भरते टाइम गलती मत कीजिएगा। नहीं समझ आता है तो आप पूछ लीजिएगा, लेकिन तेज़ीबाजी में डिटेल मत भरिएगा, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। अपना पेन लेके ज़रूर जाएं, क्योंकि आपको डिटेल भरने के लिए वहाँ पे कोई पेन नहीं देगा आपको। जब आप डिटेल भर लेंगे तो डिटेल भरने के बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जैसे ही आपका हो जाएगा, उसके बाद ये क्या करेंगे, उसके बाद आपको, आपको फिजिकल जो आपकी पीएसटी टेस्ट है, पीएसटी टेस्ट में सबसे पहले बॉयज़ का क्या किया जाएगा, बॉयज़ का हाइट नापा जाएगा सबसे पहला चीज़, दूसरा आपका वेट मेजर किया जाएगा और तीसरा आपका चेस्ट मेजर किया जाएगा। तो ये तीन प्रोसेस आपके हैं। सबसे पहले हाइट आपका नापा जाएगा, वेट और चेस्ट। अगर आप ये तीनों चीज़ में क्वालिफाई कर लेते हैं, अगर वेट आपका ऊपर नीचे है तो इसमें डरने की कोई बात नहीं है, वेट आप मेडिकल तक अपना वेट कम कर लीजिएगा, ठीक है। कम नहीं होना चाहिए, अगर ज़्यादा है तो आप उसको मेडिकल तक कम कर सकते हैं। चेस्ट आपको पाँच सेंटीमीटर एक्सपेंशन करना होगा और हाइट पे ध्यान रखिएगा, हाइट अगर एक सेंटीमीटर या अप्रॉक्स अगर बराबर भी है तो ये आपके लिए दिक्कत हो सकती है, क्योंकि हाइट में ये लोग आपको एक भी परसेंट का लिबर्टी नहीं देंगे। तो ये चीज़ आप अच्छे से ध्यान रखिएगा। बाकी एडमिट कार्ड आप लोग का आ चुका है, डाउनलोड आपने कर ही लिया होगा। यहाँ पे कुछ इंस्ट्रक्शन दिए हुए हैं कि क्या-क्या चीज़ें आपको करनी है। सबसे पहला आप एडमिट कार्ड अपना लेकर जाएं और उसके साथ कलर साइज फोटोग्राफ भी आप अपना लेकर जाइएगा, नहीं तो आपको अलाउ नहीं करेगा। बाकी दूसरे में है कि आपको टेंथ और ट्वेल्थ का अपना मार्कशीट एजुकेशन क्वालिफिकेशन लेके जाना है। साढ़े छः बजे आपको रिपोर्टिंग करनी है, सात बजे। ये सारी डिटेल्स मैंने आपको बता दिए हैं, इसमें आप पढ़ भी सकते हैं डिटेल। मैं इसको अपने कम्युनिटी पे पोस्ट कर दूंगा, जिससे ये सारी डिटेल आप पढ़ लीजिएगा। बाकी आप अपना बेफिक्र होकर जाएं, इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है। सारे डॉक्यूमेंट्स अपने अटैच, अपने डॉक्यूमेंट्स के दो दो कॉपी जेरोक्स कॉपी रखिएगा और कोई दिक्कत होती भी है तो वो आपको टाइम देंगे आपको डॉक्यूमेंट्स सबमिट करने का, तो वो चीज़ भी आप कर सकते हैं। बाकी आप सभी को बेस्ट ऑफ लक, अपना डॉक्यूमेंटेशन अच्छे से करें और तैयारी अच्छे से रखें। मिलते हैं अपने नए वीडियो में। जय हिंद।